दोस्तों नमस्कार, Electrical and more channel में मैं संदीप चौहान आपका फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के वीडियो के अंदर हम insulation resistance के बारे में बात करने वाले हैं। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि केबल का insulation resistance यानी IR value किस तरीके से चेक करी जाती है और आपको कौन-कौन से पैरामीटर चेक करने होते हैं। तो फ्रेंड्स, यदि आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ ही इसका बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि इसी तरह के टेक्निकल वीडियो आपको टाइम पर मिलते रहें। अब स्टार्ट करते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं केबल की IR value check करने के लिए हमने यहाँ पर डिजिटल Megger ले लिया है। आप चाहें तो हैंड ऑपरेटेड Megger से भी केबल का IR value check कर सकते हैं। तो इस Megger के अंदर जहाँ पर लाइन लिखा है वहाँ पर हमें रेड वाली लीड को कनेक्ट करना होगा और जहाँ पर अर्थ लिखा है वहाँ पर ब्लैक वाली लीड को कनेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर जल्दी से हम रेड वाली और ब्लैक वाली लीड कनेक्ट कर लेते हैं। अब हमने दोनों लीडों को कनेक्ट कर लिया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने एक LT cable ली है। यहाँ पर हमने साढ़े तीन कोर की और पचास स्क्वायर एम एम की केबल ली है। इस केबल के अंदर आप देख सकते हैं रेड, येलो, ब्लू और ब्लैक कलर के wire हैं। इन अलग-अलग wire को हम कोर कहते हैं। जिस भी केबल का आप Megger करना चाहते हैं तो उस केबल की सबसे पहले तीनों या चारों कोरों को आपको अलग-अलग करना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो चारों कोर हैं उनको हमने अलग-अलग कर लिया है। उसके बाद उनके ऊपर जो insulation है उनको थोड़ा-थोड़ा हटाना होगा ताकि Megger करते वक्त insulation बीच में ना आए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं यह एक आर्मर्ड केबल है, तो इस केबल के अंदर आर्मर है, तो आर्मर को भी हमने छील लिया है। अब इस केबल का दूसरी तरफ का जो सिरा है उनकी कोर को भी हमें अलग-अलग करना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने इधर की चारों कोर को भी अलग-अलग कर लिया है। उसके साथ ही यदि केबल किसी मोटर के साथ जुड़ी हुई है तो उस केबल को उस डिवाइस से, उस मोटर से भी अलग कर लेना चाहिए। अब यहाँ पर हमने Megger ले लिया है। इस Megger के द्वारा हम LT cable का Megger करने वाले हैं, यानी LT cable की IR value check करने वाले हैं। सबसे पहले हमें Megger को चेक करना होता है। Megger को चेक करने के लिए आप Megger की दोनों लीड को आपस में शॉर्ट करेंगे तो Megger के अंदर कंटिन्यूटी दिखाना चाहिए, यानी जीरो जीरो वैल्यू आनी चाहिए। यदि Megger में जीरो जीरो वैल्यू आ रही है यानी आपका Megger सही है और सही से काम कर रहा है। और जैसे ही आप दोनों लीडों को हटाएंगे तो Megger के अंदर इन्फानाइट वैल्यू आनी चाहिए। यदि इन्फानाइट वैल्यू आ रही है तो इसका मतलब आपका Megger सही है। तो यहाँ पर हमने Megger को चेक कर लिया है, Megger प्रॉपर तरीके से काम कर रहा है। अब हम केबल के अंदर जो आर्मरिंग है उसको अर्थ के साथ चेक कर लेंगे कि केबल की जो आर्मरिंग है वो अर्थ के साथ कंटिन्यूटी दिखाती है कि नहीं दिखाती है। जैसा कि आपने देखा होगा कि जब पैनल के अंदर हम केबल को लगाते हैं तो ग्लैंड के साथ लगाते हैं और ग्लैंड के अंदर केबल की जो आर्मरिंग है वो टाइट करी जाती है और ग्लैंड जो होता है वो पैनल के साथ कनेक्ट रहता है और हमारा पैनल अर्थिंग सिस्टम यानी अर्थ के साथ कनेक्ट रहता है।
तो जब भी हम केबल का Megger करेंगे यानी केबल की IR value चेक करेंगे तो ब्लैक वाली यानी अर्थिंग वाली जो लीड है उसे हमें ग्लैंड के साथ लगाना होगा और जो रेड वाली यानी लाइन वाली जो लीड है उसे हमें पैनल की बॉडी के साथ टच करना होगा और फिर Megger से IR value चेक करनी होगी। यदि IR value zero zero आती है तो इसका मतलब है कि हमारी अर्थिंग प्रॉपर है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास जो केबल है वह ग्लैंड के साथ कनेक्ट नहीं है और ना ही यह पैनल में लगी हुई है। तो इसके अंदर हम अर्थिंग को यानी ग्राउंड को चेक करने के लिए दोनों लीडों को इस तरीके से लगाएंगे। तो आप देख सकते हो हमने यहाँ पर ब्लैक वाली और रेड वाली लीड को लगा लिया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं Megger के अंदर हमने टेस्ट वाले बटन को प्रेस कर दिया है और Megger के अंदर जीरो जीरो वैल्यू दिखा रहा है।
तो जैसा कि मैंने बताया था कि केबल के अंदर अर्थ टू अर्थ यदि हम चेक करते हैं तो जीरो जीरो वैल्यू आनी चाहिए। तो यहाँ पर जीरो जीरो वैल्यू आ रही है, इसका मतलब है कि हमारी केबल प्रॉपर तरीके से अर्थ है, प्रॉपर तरीके से ग्राउंड है। अब इस केबल के अंदर जो चारों कोर है उन चारों कोर की अर्थ के साथ कंटिन्यूटी चेक करेंगे। सबसे पहले रेड वाली कोर को अर्थ के साथ चेक करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर इन्फानाइट वैल्यू आ रही है। इसका मतलब है कि केबल के insulation resistance की वैल्यू बहुत ज़्यादा है, इसीलिए इस Megger के अंदर इन्फानाइट वैल्यू आ रही है। अब इसी तरीके से हम अर्थ के साथ येलो और ब्लू वाले फेज को भी देखेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं येलो वाली कोर और अर्थ के बीच में भी इन्फानाइट वैल्यू आ रही है। इसका मतलब यह कोर भी ग्राउंड नहीं है, यह कोर भी प्रॉपर तरीके से सही है। इसी तरीके से ब्लू वाली कोर और अर्थ के बीच में भी हम Megger यानी IR value को चेक कर लेंगे। आप देख सकते हैं इसके अंदर भी इन्फाइनाइट वैल्यू आ रही है। इसका मतलब है कि हमारी केबल की तीनों कोर सही है। अब इसी तरीके से जो ब्लैक वाली कोर है, अब इसी तरीके से जो ब्लैक वाली कोर है उसको भी अर्थ के साथ हम चेक कर लेंगे। आप देख सकते हैं Megger के अंदर इन्फाइनाइट वैल्यू आ रही है। इसका मतलब है कि जो ब्लैक वाली कोर है वो भी सही है। तो यहाँ पर हमने चारों कोर को अर्थिंग के साथ चेक कर लिया है। चारों कोर अर्थिंग के साथ इन्फाइनाइट वैल्यू दिखा रही है। इसका मतलब हमारी केबल अर्थ नहीं है, ग्राउंड नहीं है। अब हम केबल के अंदर फेस टू फेस चेक कर लेंगे कि हमारी cable face to face short तो नहीं है।
अब इस Megger की जो ब्लैक वाली लीड है उसे हम इस केबल की येलो वाली कोर के साथ लगा देंगे और जो रेड वाली लीड है उसको इन तीनों कोर के अंदर लगा लगा के देखेंगे। सबसे पहले हम ब्लू वाले कोर में लगाएंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर इनफाइनाइट वैल्यू आ रही है। इसी तरीके से हम रेड वाली कोर में भी लगाएंगे और ब्लैक वाली कोर में भी लगाकर देख लेंगे कि क्या वैल्यू आती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं Megger के अंदर तीनों कोर की इनफाइनाइट वैल्यू दिखा रहा है। इसका मतलब ये कोर आपस में शॉर्ट नहीं है।
अब इस Megger की ब्लैक वाली लीड को हम ब्लू फेज के साथ यानी ब्लू कोर के साथ लगाएंगे और जो रेड वाली लीड है उसको रेड कोर के साथ और ब्लैक कोर के साथ चेक करेंगे। आप देख सकते हैं इन दोनों कोर के साथ भी ब्लू वाले फेज की यानी ब्लू वाले कोर की इनफाइनाइट वैल्यू आ रही है। इसका मतलब है कि ब्लू वाली कोर भी सही है, ब्लू वाले कोर में भी कोई भी डिफेक्ट नहीं है। अब हम Megger की ब्लैक वाली लीड को रेड वाली कोर के साथ लगाएंगे और इस रेड वाली लीड को ब्लैक वाली कोर के साथ लगाकर चेक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं इन दोनों के बीच में भी इनफाइनाइट वैल्यू आ रही है। इसका मतलब है कि इस केबल के अंदर रेड वाली कोर भी सही है।
इसका मतलब है कि यह केबल प्रॉपर तरीके से सही है और अच्छी वैल्यू आ रही है। इस केबल को हम कनेक्ट कर सकते हैं। इस केबल को कनेक्ट करने पे कोई भी नुकसान नहीं होने वाला। तो इस तरीके से आप केबल का Megger कर सकते हैं। केबल का Megger करने का पूरा प्रोसेस मैंने आपको समझा दिया है। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और आप इसी तरह के वीडियो चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें ताकि सभी को इसका फ़ायदा हो सके। थैंक यू दोस्तों, thank you so much for watching my video. Thank you, thank you so much. जय हिंद, जय भारत।